आज हम आपके साथ शेयर करेंगे अंडा आलू का मसाला करी। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट बन के रेडी होता है। एक बार आप मेरे तरीक़ों से बना के देखिए, यकीन मानिए आपको बार बार इसी तरीके से अंडा खाने का मन करेगा। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो अंडे और आलू को मैंने पहले से ही बॉईल कर लिया है, अब इसे फ्राई करना है। तो मैंने अंडा में कट्स लगा दिया है और इसे डायरेक्टली फ्राई कर लेंगे। मैंने सारे के सारे अंडे कढ़ाई में डाल दिए हैं और अब इसमें अच्छा सा कलर आने के लिए काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। इससे अंडा में बहुत अच्छा कलर आता है। और साथ ही एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। अंडा में अंदर तक नमक जाए इसके लिए मैंने आधी छोटी चम्मच नमक डाला है और अब इसे हम फ्राई करेंगे। मैंने स्टेनलेस स्टील का कढ़ाई लिया है, इसलिए फ्लेम को बहुत लो रखेंगे और लो फ्लेम में ही मैं इसे फ्राई कर रही हूँ। तो ये आप देख सकते हैं अंडा बिल्कुल फ्राई होके रेडी हो गया है और अब इसे हम एक एक करके निकाल लेंगे। अब इसी बचे हुए तेल में हमें आलू को भी फ्राई कर लेना है। तो जिस तरह से हमने अंडे को फ्राई किया है बिल्कुल वैसे ही आलू को भी फ्राई कर लेंगे। और आप देख सकते हैं आलू में भी बहुत अच्छा कलर आया है और अब ये भी फ्राई हो चुका है और अब हमें इसे निकाल लेना है। सेम कढ़ाई में हमें ग्रेवी की तैयारी करनी है। तो आधी चम्मच मैंने काली मिर्च लिया है, एक इंच टुकड़ा दालचीनी का, दो हरी इलायची, चार लौंग, इन सबको डाल के कुछ सेकंड तक इसे भून लेंगे। जब इसमें अच्छी सी खुशबू आने लगे तो इसमें हमें प्याज डाल देना है। तो दो बड़े साइज़ का प्याज लिया है मैंने और इसे बिल्कुल बारीक सा कट किया है और अब इसे हम फ्राई करेंगे। तो प्याज को हमें गोल्डन होने तक फ्राई करना है और आप देख सकते हैं कि प्याज बिल्कुल भून चुका है। प्याज हमें इसी टेक्सचर में चाहिए था। तो अब हम इसमें लहसुन और अदरक का पेस्ट डालेंगे। तो दो बड़े चम्मच लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट है। तो इसे हमें दो से तीन मिनट तक भूनना है या तब तक भूनना है जब तक कि इसका कच्चापन दूर ना हो जाए। तो ये बिल्कुल भून गया है और भून के रेडी हो गया है। और अब हमें इसमें टमाटर डालनी है। तो ये मैंने चार मीडियम साइज़ का टमाटर लिया है और इसकी प्यूरी बना ली है और अब इसे हमें भूनना है। इसे ही हमें सेम टाइम भूनना है या इसके कच्चापन दूर होने तक भूनना है। तो ये आप देख सकते हैं कि टमाटर बिल्कुल भून चुका है और अब हमें इसमें कुछ मसाले डालने हैं। एक चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे, एक चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और ये एक बड़ा चम्मच मटन मसाला है, इसे भी हम डालेंगे। साथ ही थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि मसाला का मॉइस्चराइज़र बना रहे। और अब इसे हमें भूनना है तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे पकाएंगे।
यहाँ मैं हल्दी पाउडर स्किप कर गई हूँ, तो एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और अब इन्हें अच्छे से चला लेंगे और चलाने के बाद इन्हें फिर से लिड से कवर कर लेंगे। अब हम मसालों को ढककर और तब तक पकाएंगे जब तक कि मसालों के किनारे से तेल ना छोड़ने लगे, तेल ना रिलीज हो जाए। तो ये आप देख सकते हैं कि मसालों के किनारे से तेल निकलने लगा है और ये मसाले बिल्कुल पककर रेडी हो गया है। और अब हमें इसमें अंडे डालने हैं। तो ये हमने आलू और अंडे दोनों एक साथ ही डाल दिए हैं और अब इसे डालने के बाद हमें इसे अच्छे से भूनना है। साथ ही हमने स्वाद अनुसार नमक डाल दिया है। नमक ज़रा ध्यान से डालेंगे क्योंकि हमने अंडा फ्राई करने के समय भी डाला था। और अब इन्हें चलाते हुए एक से दो मिनट तक और भूनना है। आप सोच रहे होंगे कि मैंने पानी नहीं डाला और इसका ग्रेवी नहीं रेडी किया और ऐसे ही भून रही हूँ। तो हाँ, इससे अंडा और आलू अच्छे से मसाले में कोट हो जाते हैं और इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसलिए मैं मसालों के साथ आलू और अंडे दोनों साथ में भून रही हूँ। जब ये अच्छे से भून जाएंगे तो हमें इसमें पानी डालना है। तो पानी आप अपने हिसाब से डालिएगा, जिस हिसाब से आपको ग्रेवी चाहिए। और अब इसे हम लिड से कवर कर लेंगे। अब इसे ज़्यादा देर नहीं पकाना है, बस एक से दो मिनट तक पकाएंगे और फ्लेम को ऑफ कर देंगे। और अब आप ये देख सकते हैं कि हमारा सुपर डुपर आलू अंडा मसाला करी बन करके रेडी हो गया है। चलिए इसे खाना स्टार्ट करते हैं।